नमस्कार आप देख रहे हैं जी टीवी नियूज जालोन में रिष्टों को कलंकित करने का मामला सामने आया है जिसमें एक पिता ने नसे की हालत में अपनी ही पुत्री की गला दबाकर हत्या कर दी इस घटना से पूरी छेत्र में सेंसनी फैली हुई है मामला जनपर जालोन के थाना कोटखोद के अंदर गत हदरुक स्वाक की छेतर के ग्राम डंगरू पुर्वा का है जहां पर कल्योगी पिता राम बाबु ने अपनी ही बेटी की हत्या कर मौत के खाट उतार दिया है ग्राम डू द्वारा दे गई पुलीस को सुषना मिलते ही मौके पर पहुचे थाना अत्यच अरूर्तिवारी ने बताया कि आरूपी राम बाबु की तलाक की जा रही है डंगरू कुरवा की निवासी राम बाबु ने अपनी ही बेटी की गला खोट कर हत्या कर रिष्ट्य को सरमशार करते हुए मौत ये खाट उतारा पिता अपनी पुत्री की हत्याकर मौके से फरार हो क्या मृतिका का नाम नीरस देबी पुत्री राम बाबु उम्र लगमख 18 बड़स बताई जारे है जो कि पीए की छात्रा थी जिसकी गला दबाकर हत्याकर पिता मौके से फरार है और पले स्चान बेर में चूटी हुई है मौके पर पहुचे छेतरा थेकारी जालूम दिजे आनन्द और फुट को थाना प्रभारी अरुग कुमार्तिवारी अपने इस्टाप के सांचान बीन में जुटे हैं घटना विती रात लगभग रातरी 11 बजे की हैं हत्या के काड़ों का अभी तक कोई पता नहीं चल सका है वही सुत्रों से पता चला है कि परिबारी कला की वचे से हत्या की गई है आए दिन परिबार में छगड़े होते रते दे पुलिश ने सौ को कपजे में लेकर पोश्माडम के लिए पूरे भेज दिया है पूरे छे फिर में घटना की वचा से संसनी बनी हुई है पेसे जालों से अनुसपाटकार के खास रपोर्ट क्या है पूरा मामला इस घटनेगा आपका क्या नाम है नीलाम क्या है पूरा मामला क्या हो गया था पापा कल लाए पी के और रात के मारा लागे सब लोगन को और गार से निकाल लाओ फिर हम लोग तो चले गाए खेंग आलमपुर तक फिर वहीं से फिर गाए जैसो अमों लोगन को मारो है किसने मारा पापान किस मद्धे लडाई हुई थी केती मद्धे लडाय थी केती मद्धे लडाय थी केत पक गाओ भी कावण चलोगा सो हमकच मिलो नइजारे क्या हुआ था यह कैसे हुई गटना किस से गर मैं इसके बॉंट मद्धे कव काव मद्धे लडाय थी किस ने मारा है थी को क्या नाम है आपके पती का क्या नाम है राम बाबू अच्छा उन्ही ने मार दिया कहां पर मारा गर पर या बाहर अरे गर पर पहले मारा रतरा है जिस अब जनाएं को नहीं गए जिस जले जाते दुकाई को हो तो यह सो को अधि सर्कोटों थाना च्छेट के डामरू फुरु गाओंशन एक पिता ने अपनी पुत्री की गला लबाकर हत्या कर दी सर क्या पूरा मौमला है यह का पिदा द्वराव पुत्री के साथ मार्कित करने के बात परकास में जिसमें उसके पुत्री की बिल्च हो गई है सब क जो पर सभी कोहनों पर जाच कि जारे हैं और शेकर अब्योक्ति की रफ्तारी करें जाएंगे